नमस्कार दोस्तों, selection india में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और <clears throat> आज हम आपको जो पढ़ाएंगे वो बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसे हम बोलते हैं MSP। और MSP हम इसीलिए आपको बताएंगे कि ये इस बार के एग्जाम में इम्पोर्टेंट भी हो सकता है और नॉर्मल जो लोग होते हैं, सामान्य लोग जो होते हैं, उनके अंडरस्टैंडिंग के लिए भी बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्यों कि आज जो किसान आंदोलन चल रहा है उसमें ये शब्द MSP बार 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 आ रहा है, ठीक है ना। तो इसे हम समझते हैं, इसका ऐतिहासिक एवं हर एक पहलू को हम साथ में लेकर डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि ये जो MSP है ये क्या है, ठीक है ना। तो मैं थोड़ा इसकी फुल फॉर्म लिखता हूं। तो ये है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, या बोल सकते हो इसे हिंदी में न्यूनतम समर्थन मूल्य। तो ये न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है ये क्या होता है, क्यों ये देश में लाया गया, ये सब हम डिस्कस करेंगे। तो बात आती है कि ये न्यूनतम समर्थन मूल्य सरकार की एक जिम्मेदारी होती है, सरकार की एक जिम्मेदारी होती है कि वो जिस समाज की सरकार बनी है, जिस देश की सरकार बनी है, जिन लोगों ने वो सरकार को बनाया है, उन लोगों के लिए क्या करे, उनके लोक कल्याण के लिए काम करे, लोक कल्याण के लिए क्या करे, काम करे। तब तो सरकार की विशेषतः MSP को लेकर के ये जिम्मेदारी भी बनती है कि भारत क्या है, एक कृषक प्रधान देश है। सबको पता है भारत एक कृषि प्रधान देश है और कृषि प्रधान देश में अगर किसान ही मजबूत नहीं होगा तब तो कृषक प्रधान कहना क्या होगा, ठीक नहीं होगा, ठीक है ना। तो अब यहां क्या होगी कि किसान मजबूत कब होगा, किसान मजबूत तब होगा जब उसके उपज के उत्पादन का उसे क्या मिले, सही अमाउंट मिले। भाई जब किसान जो भी उत्पादन कर रहा है उसका अगर उसे सही उत्पादन मिल जाएगा तो उसे कृषि लाभ का सौदा दिखेगा, तो और कृषि को मजबूती से वो करेगा। उसके लिए क्या होगा, सही अमाउंट के लिए जरूरी है सरकार बाजार में क्या करे, अपना इंटरवेंस करे, हस्तक्षेप करे। क्या करे, हस्तक्षेप करे। सरकार किसी न किसी माध्यम से मार्केट में इंटरवेंशन करे, ठीक है। तब क्या होती है, तब तो निश्चित है कि भाई <clears throat> सरकार किसान से कैसे बोलेगी कि तुम उत्पादन करिए, तब बोलेगी ना वो किसान को ये भरोसा दिला पाएगी कि भाई तुम्हें क्या होगा, तुम अपना उपज का उत्पादन करिए और तुम्हें निश्चित रूप से लाभ होगा, ठीक है ना। तो सरकार ये सुनिश्चित करेगी किसान को कि उसके उत्पाद का उसे हर हालत में क्या होगा, लाभ होगा। अब इसके लिए लाभ होगा तब तो किसान उसे उगाएगा फसल को, ठीक है ना। तो तब सरकार ये बोलेगी भाई तुम जो भी फसल उगा रहे हो उसका हम एक कम से कम न्यूनतम मिनिमम रेट फिक्स कर देंगे और ये फसल बोने से पहले फिक्स किया जाएगा कि यदि तुम मान लो आलू की सॉरी गेहूं की फसल बो रहे हो तो हम गेहूं का रेट मान के चलो उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल कर देंगे, और आप जब बोओगे अगर आपसे कोई खरीदेगा भी नहीं तो सरकार उससे गेहूं कम से कम उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल तो खरीदेगी खरीदेगी। तो सरकार किसान इस आश्वासन से निश्चित रूप से क्या करेगा, अपनी उपज को बढ़ावा करने की कोशिश करेगा, ठीक है ना। तो <clears throat> इसके लिए क्या किया सरकार ने, इसके लिए सरकार ने एपीएमसी बनाई कि भाई एपीएमसी तैयार करिए। एपीएमसी, एपीएमसी का मतलब है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, मतलब बाजार समिति बनाई सरकार ने। बाजार समिति का मतलब यह है कि यहां पे किसान अपने उत्पाद को लाएगा और यहां पर रजिस्टर्ड कौन होंगे, रजिस्टर्ड ट्रेडर होंगे, व्यापारी होंगे, वो किसान के उत्पाद को क्या करेंगे, खरीदेंगे। किस मूल्य पे, MSP पर। एक न्यूनतम कीमत होगी कि भाई इतने से कम पर नहीं खरीद सकता और ऊपर बढ़ जाए वो किसान के अपने फायदे की बात है, ठीक है ना। यदि ऐसा नहीं करते व्यापारी, ठीक है, तो इसमें गारंटी किसकी होती है, सरकार की होती है। फिर उसे कौन खरीदेगी, सरकार खरीदेगी, ठीक है ना। तो अब किसान क्या होगा, सरकार से खुश हो जाएगा क्योंकि उसे मिनिमम प्राइस मिल रहा है, तो अब अपने उत्पादन को बढ़ाएगा। लेकिन यहां समस्या किस बात की है, समस्या इस बात की है कि सभी फसलों में सरकार की खरीदने की गारंटी नहीं होती। जैसे वर्तमान में सरकार ने 22 प्लस 1 मतलब 23 फसलों के लिए MSP निर्धारित कर रखा है, लेकिन सरकार केवल गेहूं और चावल को ही खरीदती है। उसी स्थिति में जब बाजार में व्यापारी उससे नहीं खरीदते तो MSP रेट पर फिर क्या खरीद लेती है, सरकार खरीद लेती है उसे, अन्य को नहीं खरीदेगी। जैसे अगर एपीएमसी में, एपीएमसी मतलब मंडियां, मंडियों में जाकर के किसान अपना बाजरा ले गया और उसका MSP वहां पर बाजरा नहीं लिया, तो सरकार ने MSP तो निर्धारित की किसान के लिए, लेकिन सरकार की बाजरा पर यह गारंटी नहीं है कि सरकार अगर बाजार नहीं खरीदता है तो सरकार खरीदेगी, ठीक है ना। तो ये भी अपने आप में क्या है, एक बुराई हो सकती है, ये प्रावधान है, ठीक है ना। तो मेरा कहने का मतलब ये है आपसे, हमें ये भी समझना पड़ेगा कि इसे ऑपरेट कौन करता है MSP को, ठीक है ना, और डिसाइड कौन करता है, ठीक है ना। ऑपरेट कौन करता है और डिसाइड कौन करता है। तो डिसाइड इसमें केंद्र सरकार एक आयोग बनाती है। तो कौन? केंद्र सरकार का आयोग, ठीक है ना, तो जिसे हम बोलते हैं सीएसीपी, ठीक है ना। सीएसीपी मतलब commission on agriculture cost and price. ये आयोग क्या करता है, अनुमान के आधार पर, अनुमान के आधार पर किसान की लागत को देखता है कि किसान की जो लागत है फसल करने में लागत क्या आई, ठीक है ना, और उस लागत को देख करके वो MSP देने का सुझाव देता है। MSP देने का क्या देता है, सुझाव देता है कि भाई किसान की लागत इतनी आई और इसे ये MSP कितनी होगी इस बात का फैसला जो करता है वो आर्थिक मामलों का कैबिनेट समिति करती है। आर्थिक मामलों का, आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति इस बात को करती है। किसके सुझाव के आधार पर? सीएसीपी, कृषि मूल्य लागत आयोग के आधार। ये क्या करेगा, ये सुझाव देगा MSP का, भाई किसान की लागत इतनी आई और MSP ये होना चाहिए। लेकिन डिसाइड कौन करेगा, इसका फैसला कौन करेगा? इसका फैसला committee, sorry cabinet committee on economic affairs, ठीक है ना, तो ये ये फैसला करेगी और फसल की बुवाई से पहले MSP को किसान के लिए निर्धारित कर दिया जाएगा। अब बात आती है कि बुवाई से पहले ही क्यों करते हैं, तो बुवाई से पहले इसीलिए कर देते हैं कि मान के चलिए किसान हैं और आपने ये बोल दिया कि गेहूं का रेट या चावल का रेट 1850 रुपये प्रति क्विंटल होगा, पहले ही बता दिया, तो किसान को लगेगा कि इस बार MSP ठीक रहा है और हमें क्या करना चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा धान की खेती करनी चाहिए, तो वो आसानी से धान की खेती कर लेगा। गेहूं का रेट अच्छा लगेगा तो उसे गेहूं की खेती करेगा, और लगेगा ये दोनों ही कम है तो अन्य विकल्प को करेगा वो। तो पहले से निर्धारित का मतलब किसान जो है वो पूर्ण रूप से आश्रित हो जाता है सरकार को लेकर के कि सरकार हमारा कम से कम इस भाव पर है तो खरीदेगी ही खरीदेगी। लेकिन इसके बीच में कई सारे अलग अलग प्रोसेस होते हैं, उसे हम आगे देखेंगे। तो ये तो था कौन डिसाइड करता है। बात आई है इसे ऑपरेट कौन करता है, तो मैंने बताई थी ऑपरेट के लिए एपीएमसी मतलब मंडियां, मंडियां बनाई गई हैं। ये सुनिश्चित करती हैं कि कम से कम मतलब इसमें आ, क्या किया जाए, सेल की जाए और परचेज। इसका काम क्या होता है, सेल करना और परचेज करना, एपीएमसी। इनमें क्या होते हैं, कुछ रजिस्टर्ड व्यापारी होते हैं, कुछ एजेंट होते हैं जिन्हें हम आड़तिया बोलते हैं। इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें हम आड़तिया बोलते हैं। तो इनका ये जिम्मेदारी होती है कि किसान के ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट को MSP भाव पर व्यापारियों के लिए बिचवाया जाए, लेकिन ये ऐसा नहीं करते, ठीक है ना। तो यहाँ क्या होता है कि एपीएमसी आज मान लो 23 फसलों पर MSP दिया जाता है, ठीक है ना।
तो इनमें से दो फसल ऐसी हैं, गेहूं और चावल, कि यहां अगर किसान का नहीं बिक पाता तो किसान जो है एफसीआई, सरकार की, सरकार ने जिम्मेदारी दे रखी है गेहूं और चावल के लिए, सिर्फ गेहूं और चावल के लिए, कि एफसीआई क्या करेगी, किसान के गेहूं और चावल को जो मंडियों में नहीं बिक पा रहा, एपीएमसी में नहीं बिक पा रहा, तो खुद MSP के भाव पर क्या करेगी, इसे खरीदेगी। तो इस एफसीआई का काम ही होता है खरीदना, किसान के उत्पादन को खरीदना, उसका भंडारण करना और उसका उपभोग कैसे किया जाए, मतलब इसका बंटवारा फिर वितरण कैसे हो, मिड डे मील पर कैसे पहुंचे, मातृत्व योजना के तहत कैसे पहुंचे, समझ में आ रही नहीं आ रही, या पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत कैसे बंटवारा हो, ये सब काम किसका होता है, ये सब काम एफसीआई के कर्मचारियों का होता है, ठीक है ना। इसके साथ साथ हमें यह भी देखना होगा कि कौन फसलों पर MSP दिया जाता है और कौन फसलों पर MSP नहीं दिया जाता। अब तक मैंने बताई थी तेईस फसलें हैं, इन तेईस फसलों में ध्यान रखना जो ग्रेन्स हैं, अनाज हैं, सात प्रकार के अनाजों पे दिया जाता है, जैसे गेहूं है, वीट है, बाजरा है, मक्का है, इस तरह के कितने अनाजों पे दिया जाता है, सात प्रकार के अनाजों पर MSP दिया जाता है। उसके साथ साथ दलहन जो है, दाल पे दिया जाता है। दाल कितने प्रकार की, पांच प्रकार की, जैसे उड़द की दाल, अरहर की दाल, मसूर की दाल, मूंग की दाल, इस तरह की कितनी दालों पर दिया जाता है, पांच प्रकार की। उसके बाद कुछ तिलहन पर दिया जाता है, जैसे सोयाबीन है, मूंगफली है, ठीक है ना, इन पे दिया जाता है। इसके साथ साथ कुछ फसल होती हैं वाणिज्यिक फसल, वाणिज्यिक फसलों पे भी क्या दिया जाता है, MSP, MSP दिया जाता है। वाणिज्यिक फसल जहां कर, कैश में मिलता है, जैसे जूट है, इनका हम घर में ज्यादा यूज नहीं कर सकते, कपास है, समझ में आ रही नहीं आ रही, या गन्ना है, तो कुछ MSP ऐसी वाणिज्यिक फसलों पर दिया जाता है। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं बाईस प्लस एक फसलों पर क्या दिया जाता है, भारत सरकार द्वारा MSP दिया जाता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना बाईस फसल, और ये एक मैंने गन्ना बोला है, ठीक है ना, गन्ना पर एफआरपी दिया जाता है, हालांकि वो MSP जैसा ही होता है। तो एफआरपी का मतलब है फेयर एंड रिमोनरेटिव प्राइस, ठीक है ना, फेयर एंड रिमोनरेटिव प्राइस ये दिया जाता है गन्ना पे। अब बात आती है किस फसलों पर MSP नहीं दिया जाता, ठीक है ना। तो कुछ फसल ऐसी हैं जिन पर MSP नहीं दिया जाता और इनके किसान इस बात को लेकर के भी विवाद में रहते हैं, जैसे सब्जियों पर नहीं दिया जाता, मछली पालन पर नहीं दिया जाता, मछली उत्पाद पर, मुर्गा उत्पाद पर नहीं दिया जाता, ठीक है, और फलों पर नहीं दिया जाता, और पुष्पों की खेती पर, पुष्प उत्पाद पर भी नहीं दिया जाता, इन पर MSP नहीं दिया जाता। और तो और जो डेयरी उत्पाद होते हैं, डेयरी उत्पाद, पनीर वगैरह, दूध वगैरह, इन पर भी MSP तय नहीं किया जाता, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है कि ये लोग तो विवाद करते होंगे भाई कि हमारे उस पर MSP क्यों नहीं दिया जाता। एक समिति थी शांता प्रसाद समिति, ठीक है ना। शांता प्रसाद समिति ने यह बताया था कि भारत में केवल 6% लोगों को क्या मिलता है, MSP का लाभ मिलता है। नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फोर परसेंट लोगों को MSP का लाभ मिलता ही नहीं है, ठीक है ना। तो इसमें यह था कि इसमें भी जो सरकार है अब क्यों नहीं मिलता ये भी बताया जाएगा, ठीक है ना। तो कुछ लोग बाहरी, क्योंकि भारत में मैंने बताई थी 86% जो किसान हैं, 86% किसान क्या हैं, छोटे हैं, लघु और सीमांत किसान हैं। लघु और सीमांत मतलब ऐसे किसान जिन पर एक हेक्टेयर से लेकर के 2 हेक्टेयर जमीन है उन्हें लघु कहते हैं। ऐसे किसान जिन पर एक हेक्टेयर से कमी, कम जमीन है उन्हें सीमांत किसान कहते हैं। तो ये छोटे छोटे किसान दस कुंटल या पंद्रह कुंटल करने वाले किसान कहाँ मंडियों में जा पाते हैं, तो वो इधर उधर ही क्या कर देते हैं, अपने माल को छोटी मोटी आड़त पर या दुकानों पर क्या कर देते हैं, बेच देते हैं, आसपास के गांव में या सिटी में उस अपने उत्पाद को बेच देते हैं। इसीलिए उनको वो मंडी तक पहुंच ही नहीं पाते, इसीलिए उनको क्या मिले, MSP का। दूसरी बात, खुद मंडी में भी MSP का पूरा MSP रेट पर नहीं बेचा जाता, क्योंकि वहाँ जो आड़तियां होते हैं उनका जो खरीदने वाले व्यापारी होते हैं, रजिस्टर्ड व्यापारी, उनके बीच क्या होती है, साठगांठ होती है, ठीक है ना। दूसरी हमारी बात यह भी है कि सरकार ने केवल कुछ फसलों का ही तो कर रखा है, गेहूं और चावल, इनके लिए ये गारंटी दे रखी है कि यदि एपीएमसी नहीं खरीदता है तुमसे तो सरकार का जो एफसीआई गोदाम है वो क्या करेगा इन उत्पादों को, तो बाद बाकी सभी उत्पाद तो अछूते रह जाएंगे ना इससे। तो एफसीआई भी क्या है, अगर वह वास्तविकता देखोगे तो यहां तो सरकार खुद खरीदने की गारंटी देती है, लेकिन सच्चाई ये है कि जबकि मैं वास्तविकता की बात बताता हूं कि एफसीआई में भ्रष्टाचार का चरम स्तर देखने को मिलता है। एफसीआई में अगर तुम देखोगे तो करप्शन का, भ्रष्टाचार का चरम स्तर मिलता है। क्यों मिलता है? इसलिए मिलता है कि मान के चलिए एपीएमसी जो है वहां पर गेहूं मांग रहे हैं चौदह सौ रुपये कुंटल, तो यहाँ किसान क्या करता है, यहाँ ना बेच करके कहाँ जाता है, क्योंकि यहाँ व्यापारियों की साठगांठ होती है, व्यापारी अपना कार्टेल बना लेते हैं, ये देखने को मिला था। और वो कह देते हैं कि भाई हम गेहूं का भाव इससे ज्यादा नहीं खरीदेंगे, वो MSP पर नहीं खरीदते, ठीक है ना, या अन्य फसलों को नहीं खरीदते। तो गेहूं और चावल तो ऐसे हैं जिन्हें तुम एफसीआई ले जा सकते हो, लेकिन अन्य फसलों को किसानों को मजबूरन एफसीआई से नीचे ही देना पड़ता है। कहाँ बेचे किसान फिर, क्योंकि मंडियों में कम व्यापारी होते हैं रजिस्टर्ड, तो वो प्लान बना लेते हैं कि मान लो उर्द है पाँच हजार से ज़्यादा नहीं खरीदनी, जबकि उर्द की अगर तुम MSP देखोगे तो MSP छः हज़ार से ऊपर है, तो वो नहीं खरीदते छः हज़ार से ऊपर। और फिर आप फिर बेचोगे भी कहाँ, आपको बेचना ही कहाँ है। किसान उतना ज़्यादा मजबूत नहीं होता है, भारत का उतना ज़्यादा आर्थिक रूप से दक्ष नहीं होता और उसके पास कोई अल्टरनेट होता है, ठीक है ना। दूसरी बात यह है कि जब यहाँ गेहूं और उस पर वो सोचता है कि चलो यहाँ नहीं तो हम कहाँ जाएं, एफसीआई में चले जाएंगे अगर ये नहीं ले रहे, तो ये एफसीआई में अपना ट्रैक्टर लेके जाता है या ट्रक लेके जाता है। तो यह एफसीआई का जो अधिकारी होता है इससे बोल देता है कि भाई ऐसा है अभी एफसीआई में जगह नहीं है, गोदाम फुल है, आप पाँच दिन बाद या सात दिन बाद आना। तब किसान मजबूरन थोड़ी उसे वापस ले जाएगा, इतना उसके पास किराया भाड़ा भी नहीं होता है, ठीक है ना, या फिर वो किराए भाड़े का ही रह जाएगा, ठीक है ना। तो मेरा कहने का मतलब है कि वो अनाज फिर मजबूरन उसे एपीएमसी में आकर सस्ते में ही बेचना पड़ता है। और ये जो एफसीआई के अधिकारी होते हैं, इनकी उन व्यापारियों से साठगांठ होती है जो मंडी से चौदह सौ रुपये कुंटल खरीद रहे होते हैं। ये एफसीआई के कर्मचारी उससे सोलह सौ रुपये कुंटल खरीद लेते हैं। और MSP का मान के चलिए आज उन्नीस सौ पचहत्तर है गेहूं का, और वो उसी किसान के नाम पर, जो किसान यहाँ आया था उसी किसान के नाम पर उसको ऐड कर देते हैं कि हमने इस किसान से उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये कुंटल क्या किया, ये चीज खरीदी और खरीद करके वो क्या बीच का जो तीन सौ साठ या पौने चार सौ रुपये कुंटल का जो लाभ है उसे आपस में एफसीआई के जो कर्मचारी होते हैं वो क्या कर लेते हैं, बांट लेते हैं। तो एफसीआई किसकी भेंट चढ़ा हुआ है, भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा हुआ है। दूसरी बात, यहाँ एफसीआई में जो बेयर हाउस, बेयर हाउस जो स्टोर भंडारण बने होते हैं, वो बेयर हाउस की संरचना काफी कमजोर है। यहाँ अनाज क्या हो जाता है, काफी अनाज सड़ जाता है, ठीक है ना। और दूसरी बात यह है कि मान लो अच्छी क्वालिटी का अनाज एफसीआई में आया तो ये क्या करते हैं एफसीआई के कर्मचारी कि लो क्वालिटी का जो अनाज है वो व्यापारियों से खरीद लेते हैं और उनको अच्छी क्वालिटी का बेच लेते हैं। मान लो लो क्वालिटी का उन्होंने बारह सौ रुपये क्विंटल खरीद लिया और एफसीआई में ऐड कर दिया कि हमने किसानों से उन्नीस सौ पचहत्तर लिया है, और यहाँ वाला उन्नीस सौ पचहत्तर वाला वो अठारह सौ में बेच लिया, तो बीच में वो चार सौ पाँच सौ रुपये क्विंटल या कुछ भी राशि यहाँ से भी बचा लेते हैं। तो तुमने देखा होगा कि जो राशन की दुकानों पर आजकल जो गेहूं और चावल दिए जाते हैं वो क्यों खराब क्वालिटी के आते हैं, कि वो खराब क्वालिटी का अच्छी क्वालिटी का वहां से निकाल करके बेच दिया जाता है और खराब क्वालिटी का उसे क्या कर लेते हैं ये एफसीआई के कर्मचारी उसे खरीद लेते हैं, ठीक है ना। तब किसान एक बार जाएगा एफसीआई में, उसका अनाज नहीं खरीदा जाएगा, दोबारा जाएगा फिर भी उसका अनाज नहीं खरीदा जाएगा, एफसीआई में बहाना लगा दिया जाएगा। तो किसान इन सब बातों से क्या हो चुका है, थक चुका है, ऊब चुका है। और आजकल तो ये देखा जा रहा है कि किसान वहां जाता ही नहीं है। अब हम वो करेंगे कि आखिरकार भारत में MSP की आवश्यकता क्यों पड़ी, काफी अच्छा डिस्कशन है। तो दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ छियासठ और सड़सठ से पहले MSP की कोई भी व्यवस्था नहीं थी, ये ध्यान रख लेना। इससे पहले कोई भी MSP नहीं चलता था, ठीक है ना। लेकिन हुआ क्या, उन्नीस सौ चौसठ पैंसठ और उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में दो अकाल पड़े भारत में। क्या पड़े, बड़े अकाल पड़े दो। उसके बाद आपने देखा होगा उन्नीस सौ बासठ में भारत ने चीन से युद्ध भी लड़ा, उसके साथ साथ उन्नीस सौ पैंसठ में पाक से युद्ध लड़ा भारत ने। तो भारत की अर्थव्यवस्था क्या हो गई, अर्थव्यवस्था कमजोर हो गई, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में भारत निश्चित रूप से क्या होगा, कमजोर भी होगा। दूसरी बात यह कि जब उन्नीस सौ पैंसठ का जो युद्ध था, बड़े पैमाने पर बांग्लादेश से लोग भारत में एंट्री कर गए तो उनको भी भारत को खान पान या उनका पेट पालना भी भारत की एक जिम्मेदारी सी थी, भाई वो लोग भी भूखे ना मरे तो खिलाना पिलाना और पेट भरना उसका काम था। और इसी समय देश आजाद भी नया नया था, दस बारह साल पुराना था, तो भारत जो है खाद्यान्न में भी सुरक्षित नहीं था, मतलब भारत अपनी जरूरत का अनाज भी उगा नहीं पाता था। तो, तो भारत कहाँ से लेता था अपनी जरूरत के अनाज के लिए? तो खाद्य सुरक्षा में भी भारत मजबूत नहीं था, तो भारत यूएसए से एक स्कीम के तहत अनाज लेता था, पी एल चार सौ अस्सी। इस स्कीम के तहत भारत यूएसए से क्या मंगाता था? अनाज मंगाता था। लेकिन उस समय कुछ संबंध गड़बड़ होने की वजह से, ठीक है ना, यूएसए ने भारत को आना, गेहूं देने के लिए क्या करी थी? आनाकानी करी थी, ठीक है ना। तो इस समय उन्नीस सौ चौसठ के समय जो प्रधानमंत्री थे वो शास्त्री जी थे, लाल बहादुर शास्त्री। काफी अच्छे और स्वाभिमानी छोटे कद के पीएम थे और बहुत साहसी पीएम थे, ठीक है ना। तो इन्होंने भारत के जो खाद्यान्न संकट है जो इस उसको उभरने के लिए काफी प्रयास किया, ठीक है ना। लेकिन अंततः ये क्या हो गई, इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है ना। तो इनकी मृत्यु के बाद इंदिरा गांधी क्या बनती हैं? इंदिरा गांधी पीएम बनती हैं। और इंदिरा गांधी के सामने चुनौती होती है कि भारत को खाद्य संकट से क्या किया जाए, उबारा जाए। क्या किया जाए? उभारा उबारा जाए भारत को। तब अब ये होगा कैसे? इन्होंने कही तो इसके लिए अनाज का उत्पादन होना, अनाज उत्पादन होना क्या है, बेहद जरूरी है। तो तभी दोस्तों उन्नीस सौ छियासठ के करीब, ठीक है ना, हरित क्रांति की क्या आई थी, संकल्पना आई थी उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ के करीब, ठीक है ना। तो इस हरित क्रांति की परिकल्पना में सबसे बड़ा जो सहयोग था, भूमिका थी, ग्रीन रिवॉल्यूशन, इसे ग्रीन रिवॉल्यूशन कहते हैं। इस ग्रीन रिवॉल्यूशन में सबसे बड़ी जो भूमिका की हम बात करते हैं वो दो व्यक्ति थे। एक व्यक्ति थे जो वैज्ञानिक थे, यूएसए के वैज्ञानिक, जिनका नाम था नॉर्मन बोरलॉग। दूसरे भारतीय वैज्ञानिक, इनका दोस्तों नाम था एम एस स्वामीनाथन। इन दोनों ने सामंजस्य बैठाते हुए मैक्सिको से, कहां से? मैक्सिको से हाई यील्ड सीड मंगाए। हाई, इन्हें हम बोलते हैं हाई यील्ड, High Y I E L D, high yield seeds, मतलब अच्छी क्वालिटी के, हम बोल सकते हैं high yield variety, high yield variety इन्हें एच बाई बी भी बोल सकते हो, ठीक है ना। ये बीज मंगाए और इन्होंने प्लान बनाया कि भारत में जहां सिंचाई का क्षेत्र काफी अच्छा है वहां इन सीड्स की, इन सीड्स को उगाने के लिए किसानों को क्या करिए, प्रोत्साहित किया जाए। तो कहां सिंचाई का क्षेत्र जो है भारत में, पंजाब में अच्छा है, हरियाणा में अच्छा है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। तो यहां उन्होंने जो एच बाई बी क्वालिटी के बीज मंगाए थे ये इन किसानों को वितरित कराए थे, ठीक है ना। और यहीं पर पहली बार इन किसानों को खाद का यूज, फर्टिलाइजर्स का यूज करना, कीटनाशक का, इसी में कीटनाशक का यूज करना, ठीक है ना, और यहीं पर पहली बार स्टार्ट किया था, ठीक है ना। और हाइब्रिड बीज, और हाइब्रिड बीज जो हम हाई यील्ड बीज बता रहे हैं, तब क्या हुआ कि ज्यादा खाद्यान्न उगाने के लिए अब ये सब चीजें दे दी, तो यहां ये देखा गया कि उत्पादन बढ़ता हुआ दिखाई दिया। लेकिन चुनौती ये थी कि ज्यादा किसानों को सरकार कैसे प्रोत्साहित करे और प्रोत्साहित के साथ साथ उनको कैसे मोटिवेट करे कि किसान मोटिवेट हो कि भाई हमें खाद्यान्न फसल, खाद्यान्न में जो सबसे पहले जो खाद्यान्न फसल के लिए जो MSP दिया गया था वो गेहूं के लिए दिया गया था, ध्यान रखें चावल के लिए नहीं दिया गया था। तो यहाँ गेहूं पर ज्यादा फोकस था। तो सरकार ने किसानों को मोटिवेट करने के लिए कि किसान गेहूं को उगाने के लिए क्या हो, मोटिवेट हो, उनके लिए एक समिति बनाई थी जिस समिति का नाम था लक्ष्मीकांत झा समिति। लक्ष्मीकांत झा समिति। इस समिति ने सुझाव दिया कि भाई किसानों को तुम उनके उत्पाद के मूल्य की गारंटी दो। क्या करो, किसानों को उनके उत्पाद के मूल्य की क्या दो, गारंटी दो। तब सरकार ने उस समय पहली बार गेहूं के लिए MSP निर्धारित किया और किसान से बोला कि आप आंख बंद करके गेहूं को उगाइए अपने देश के लिए, ठीक है ना, और हम तुम्हें कम से कम इस भाव में, पहले से ही, बुआई से पहले ही, कि हम कम से कम तुम्हें इस भाव को तो जरूर देंगे, इससे कम पर तो आपका गेहूं बेचेगा ही नहीं। तो निश्चित रूप से बात है, उत्पादन ज्यादा होगा, किसान खुश होगा और मोटिवेट भी होगा और प्रोत्साहित भी होगा गेहूं का उत्पादन करने के लिए, ठीक है ना। तो यहीं पर एक नारा लगाया था शास्त्री जी ने, जय जवान और जय किसान का।
मतलब किसान देश के बाहर रक्षा कर रहा है, सॉरी जवान देश के बाहर सीमाओं पर देश की रक्षा कर रहा है और किसान देश के अंदर पूरे देश के लोगों को क्या कर रहा है, पाल रहा है। तो 1966 में पहली बार किसके लिए, सिर्फ गेहूं के लिए MSP दिया गया, ठीक है ना। तो इसका उद्देश्य क्या था MSP देने का? उद्देश्य सिर्फ यही था कि ज्यादा से ज्यादा जो खाद्यान्न उत्पाद हैं उनका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा कराना। धीरे धीरे ये व्यवस्था आगे की ओर बढ़ती गई दोस्तों, और ये देखने को मिला कि इसमें आगे चलकर बहुत ज्यादा राजनीतिक हस्तक्षेप देखने को मिला। राजनीतिक हस्तक्षेप कैसे? कि जैसे जैसे सरकार को अपना वोट बढ़ाने के लिए लगा कि भाई अभी दो फसलों पर या एक फसल पर MSP दे रखा है, तो उन्होंने मान लो पंजाब में चावल भी बहुत होता तो उन्होंने कह दिया अगर हमारी सरकार बनी तो हम चावल का MSP निर्धारित करेंगे या चावल के MSP को बढ़ा देंगे। तो इस तरीके से राजनीतिक हस्तक्षेप के चलते चलते आज कितनी फसलों पर MSP दिया जाता है? तेईस फसलों पर MSP दिया जाता है, ठीक है ना। तो जब हम MSP की संकल्पना की बात करते हैं तो इसकी हम यही कह सकते हैं कि हमारी जो खाद्यान्न उत्पादन था वो इतना बढ़ गया या इतना बढ़ जाए कि हम खुद, अगर हम कंसेप्ट की बात करते हैं तो इसका कंसेप्ट यही बोलेगा कि हमारा खाद्यान्न उत्पादन इतना बढ़ जाए कि हम अपनी जरूरतों को खुद से क्या कर पाएं, पूरा कर पाएं, ठीक है ना। हमने जब 1980 में आकर के देखा तो 1980 तक भारत खुद खाद्यान्न के मामलों में सेल्फ डिपेंडेंट हो गया। मतलब भारत का इतना उत्पादन होने लग गया खाद्यान्न का कि अब उसे बाहर से मंगाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ी। लेकिन दिक्कत ये हुई कि भारत का, भारत निर्भर तो हो गया लेकिन भारत उसका वितरण सही से नहीं कर पाया। वितरण नहीं कर पाया तो इसका ये भी देखने को मिला कि भारत में अनाज का उत्पादन तो बहुत होता है लेकिन फिर भी लोग क्या हैं, भूखे भूखे फिर भी भूखे मर रहे हैं, ठीक है ना। तो एक तरफ तो उत्पादन भरपूर था लेकिन एक तरफ लोग भूखे भी मर रहे थे, ठीक है ना। तो इसका कारण ये था कि सही प्रशासनिक व्यवस्था ना होने की वजह से, वितरण व्यवस्था सही ना होने की वजह से बहुत सारा अनाज जो था वो क्या हो जाता था, सड़ जाता था। क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर जो वेयर हाउस थे, एफसीआई वगैरह थी, वो इंफ्रास्ट्रक्चर इतने मजबूत नहीं थे कि अनाज को ज्यादा समय तक बचा पाए, ठीक है ना। तो अब इसके बाद ये बात आती है कि जब भारत में MSP सिर्फ इसीलिए लाया गया कि भारत अब खुद खाद्यान्न में क्या हो जाए, आत्मनिर्भर हो जाए। तो आज भारत जब आत्मनिर्भर हो गया तो प्रश्न चिन्ह ये बनता है फिर MSP क्यों लंबे समय तक चल रही है, जबकि कल कारखाने, फैक्ट्री या बाजार वाले ये बोलते हैं कि भाई आ, हमारे किसी उत्पाद पर तो MSP नहीं दी जाती कि भाई कम से कम इतने का तो बिकेगा ही बिकेगा, नहीं तो सरकार खरीद लेगी। कभी ऐसा होता है कि पार्ले जी अगर नहीं बिकेगा तो सरकार खरीद लेगी, नहीं होता ना, लेकिन किसान के उत्पाद पर होता है। तो इस बात को लेकर के भी प्रश्न आता है। दूसरी बात ये भी बोलते हैं, जैसे एक मजदूरी अधिनियम, न्यूनतम मजदूरी, न्यूनतम मजदूरी एक्ट है, जिसमें सरकार सिर्फ ये बताती है कि मजदूरों को कम से कम इतनी मजदूरी मिलनी चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर मजदूर को मजदूरी नहीं मिल रही तो सरकार ये कहती है कि भाई तुम्हें मजदूरी नहीं मिलेगी तो तुम हमारे यहाँ आ सकते हो। इसका मतलब तो ये है ना कि सभी कहाँ पहुंच जाएंगे, सरकार पर रोजगार लेने पहुंच जाएंगे। तो ये बोलते हैं फिर इसमें सरकार क्यों इतना लेती है रिस्क, ठीक है ना। तो अब इसके बाद ये जरूरत पड़ रही है कि आखिरकार इसे क्यों बना के रख रही है सरकार, ठीक है ना। लोग कहते हैं इसे अब जरूरत पूरी होगी तो हटा दिया जाए। तो इसे बनाने का कारण ये है कि सरकार को क्या होता है, वर्ष 2014 की बात है, इलेक्शन आने वाला था और कांग्रेस सरकार थी, मनमोहन सिंह सरकार थी। तो मनमोहन सिंह सरकार को 2013 में ऐसा लगा कि भाई चुनाव आने वाला ही है और क्यों ना हम एक कोई ऐसा एक्ट बना दें जिसे हम नफ्सा एक्ट बोलते हैं 2013 का। नफ्सा का मतलब है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ जो गरीब हैं, गरीबों को खाद्यान्न सस्ते में दिया जाता है, सस्ते में, इसके तहत सस्ते में गरीबों को खाद्यान्न दिया जाता है। और ये विश्व की दुनिया की सबसे बड़ी सामाजिक कल्याण योजना है। क्यों? कि इसके तहत 80 करोड़ प्लस को सरकार उनके पेट को सस्ते में पालने का क्या करती है, सबको भोजन देने का प्रबंध करती है। और यहाँ सस्ते में क्या करती है, अनाज उपलब्ध कराती है, जिसके माध्यम से वो सबसे पहले पीडीएस चलाया था सरकार ने, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और उसके बाद चेंज करके इसे टारगेट पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कर दिया था, ठीक है ना। तो अब ये नफ्सा क्या है इसे भी हम देख लेते हैं। तो नफ्सा के तहत अन्य भी प्रावधान हैं, जैसे मिड डे मील, जैसे मिड डे मील मतलब सभी छात्रों को, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, सबको दोपहर का भोजन दिया जाता है। मातृत्व लाभ योजना, तो गर्भवती महिलाओं को भी कुछ राशन इसके तहत दिया जाता है। और next TPDS, target public distribution system, इसके तहत क्या होता है, गरीबों को अनाज दिया जाता है दो तरीके से। अगर वो शहरी है तो 50%, शहर के 50% लोगों को इसके तहत लाभ दिया जाएगा, और अगर वो गांव से है तो एक दो बटे तीन परसेंट लोगों को इसके तहत क्या किया जाता है, कवर किया जाता है। जिसमें जहां तक मुझे थोड़ा बहुत याद है तो जो गेहूं होता है, वीट जो होता है वो दो रुपये प्रति किलो दिया जाता है। चावल जो होता है राइस, वो तीन रुपये प्रति किलो दिया जाता है। और जो मोटे अनाज होते हैं वो एक रुपये प्रति किलो दिया जाता है। तो ये माना जाता है कि लगभग एक माह का जो राशन पड़ता है वो तीस रुपये या चालीस रुपये समथिंग का पड़ जाता है। और ये इसीलिए महत्वपूर्ण योजना भी है, आज महत्वपूर्ण भी बन गई है, क्योंकि अब वर्तमान सरकार इसे हटा तो सकती नहीं है, क्योंकि इससे मैक्सिमम गरीबों का क्या हो रहा है, कल्याण हो रहा है। लेकिन समस्या इस बात की है कि डब्ल्यूटीओ में उन्नीस सौ पचानवे में भारत डब्ल्यूटीओ का क्या बनाता, सदस्य बनाता, वहां इसे क्या माना जाता है, वहां इसे सब्सिडी माना जाता है। परंतु भारत कैसे भी करके वहां क्या कर रहा है, वार्ताओं के माध्यम से मैनेज कर रहा है। वो कह भी रहा है कि भाई हमारे यहाँ मैक्सिमम लोग क्या हैं, गरीब लोग हैं, उनको अगर हम नहीं खिलाएंगे तो वो भूख मरेंगे, ठीक है ना। तो ये हमारी क्या बन जाती है, जिम्मेदारी बन जाती है, और इसमें कोई भी पॉलिटिकल इशू नहीं होता है। तो कैसे भी करके सरकार वहां क्या कर लेती है, मैनेज कर लेती है। लेकिन अगर हम इसमें ही सुने देखें तो सरकार क्यों MSP पर खरीदती है, बात ये क्यों वर्तमान में MSP बनाए रखती है, तो देखो सरकार उन्नीस पॉइंट पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर रुपए किलो खरीदती है गेहूं किसान से, ठीक है ना। और इसमें कर्मचारियों का वेतन भी दिया जाता है, वेयर हाउस को भी बनाया जाता है और भाड़ा भी होता है। तो ये गेहूं लगभग पड़ता है वो पैंतीस से चालीस रुपए किलो सरकार को पड़ता है, और आपको कितने में देती है वो, दो रुपए किलो देती है, ठीक है ना। तो देखो सरकार कितना लोक कल्याण के बारे में सोचती है यहाँ। लेकिन एक चीज बताइए, यहाँ सरकार को एफसीआई में किसान खुद देने आते हैं और एक जगह पर ही सरकार को मिल जाता है। अगर वो MSP को खत्म कर देगी तो निश्चित रूप से उसे अलग अलग दाम पर, हर बाजार में अपना अलग अलग दाम होगा, क्योंकि अब MSP के सरकार ने नहीं निर्धारित किया तो हर एक बाजार अलग अलग रेट पर गेहूं या चावल को क्या करेगा, खरीदेगा। तब तो सरकार को ये महंगा भी मिल सकता है और पचास जगह सरकार को इधर से उधर भागना भी पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या है, कर्मचारी और ज्यादा बढ़ाने पड़ेंगे और, और रेट में भी फ्लक्चुएशन मिलेगा। इसीलिए सरकार की कोशिश है कि MSP के माध्यम से MSP को बरकरार रखा जाए और जो गरीबों के लिए ये योजना चल रही है नप्सा, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, इसमें इसको भी, इसके टारगेट को क्या किया जाए, पूरा किया जाए, ठीक है ना। अब बात आती है कि कभी-कभी क्या होता है, MSP में भी राजनीति करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे 2014 में बीजेपी सरकार ने घोषणा की थी कि हम MSP का डेढ़ गुना, सॉरी, हम एमएस, MSP को लागत का डेढ़ गुना, किसका, आ, हम MSP को डेढ़ गुना बढ़ा देंगे, ये बोला था कि हम MSP को डेढ़ गुना बढ़ा देंगे। तो MSP ये है क्या, इसे देख लेते हैं। तो वर्ष 2004 में एक आयोग बना था, एम एस स्वामीनाथन नाथन की अध्यक्षता में एक आयोग बना था जिसका नाम था राष्ट्रीय कृषक आयोग, राष्ट्रीय कृषक आयोग। तो इसमें एम एस स्वामीनाथन ने ये सुझाव दिए थे कि भाई तीन प्रोसेस निकाले थे, एक तो ए टू, एक A two plus F L और एक निकाला था सी टू। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि किसान को किसी उत्पाद को तैयार करने में, फसल को तैयार करने में कितना खाद लगता है, कितना बीज लगता है, कितनी जुताई लगती है, ठीक है ना, कितना पानी लगता है, ठीक है ना, ये सब, और बाहर की मजदूरी, बाहर से ली गई मजदूरी। तो ये जो लागत आती है, इस लागत के आधार पर MSP निर्धारित करते हैं, तो तब उसे हम बोलते हैं कि ये ए टू विधि द्वारा MSP क्या किया गया है, निर्धारित किया गया, मतलब कुल कितना खर्चा आया। इसमें किसान की खुद की लेबर काम करती है, अपनी खुद के बच्चे भी काम करते हैं, परिवार भी शामिल होता है। तो ए टू साथ में लेकर के और इसमें परिवार की जो लागत शामिल कर ली जाती है, परिवार की जो मजदूरी है उसे भी शामिल कर लेते हैं, तो ये बोला जाता है A two plus F L. C two का मतलब होता है कि A two plus F L तो होगी होगी, उसके साथ साथ किसान की कुछ पूंजी भी होती है, किसान उसमें अपनी नगद राशि भी लगाता है, तो अगर उसे वो Bank में जमा कर देगा तो उसकी एक्स्ट्रा ब्याज आएगी नहीं आएगी, तो उसमें उस पूंजी को भी शामिल कर लिया जाता है सी टू में। उसके साथ साथ जो किसान की जमीन का किराया होता है, भाई चार हजार रुपये बीघा या पांच हजार रुपये भी उसकी जमीन भी तो होती है, अगर वो खेती पट्टे पर लेकर के या लीज पर लेकर के करेगा तो वो पैसा भी तो उसे देना पड़ेगा, तो ये भी इसमें क्या होता है, जमीन का किराया भी इसमें शामिल होता है, तो इसे बोलते हैं सी टू। तो एम एस स्वामीनाथन ने, इस आयोग ने ये सपोर्ट करी थी कि सरकार जो है सी टू के आधार पर यदि किसानों को MSP निर्धारित करती है तो भारत का किसान लाभान्वित होता रहेगा, लेकिन वर्तमान में चल किस पे रही है, A two plus F L पर, ठीक है ना। तो सरकार ने जो डेढ़ गुना दिया है वो इस पे दिया है, तो लड़ाई इस बात की भी है कि एम ई स्वामीनाथन की रिपोर्ट को आप क्या करिए, लागू करिए। अगर एम ई स्वामीना एम एम एस स्वामीनाथन की रिपोर्ट को आप लागू करोगे तो सी टू के आधार पर आपको क्या देनी पड़ेगी, MSP देनी पड़ेगी। लेकिन ऐसा कोई भी सरकार करना नहीं चाहती है और यहीं पर सरकार की पोल खुलती है। बार बार बोल देती है ना कि आप M E M M S Swaminathan की जो सुझाव थे उस आधार पर किसानों की MSP को निर्धारित क्यों नहीं करते हो, ठीक है ना। तो कुछ विवाद भी हैं MSP के संबंध में। एक तो विवाद यही है कि एम एस स्वामीनाथन की सिफारिश पर क्या करिए, MSP को लागू करिए, जो सरकार कोई भी सरकार नहीं लागू कर पाती, यही सरकार नहीं कोई भी नहीं कर पाती। तो एक तो विवाद यही है कि एम एस स्वामीनाथन की सिफारिश पर MSP क्या होनी चाहिए, लागू होनी चाहिए, ठीक है ना। दूसरा ये कि तुमने केवल तेईस फसलों को क्या कर रखा है MSP में, बाद बाकी जो फसल है, फूड है, सब्जी है या डेयरी उत्पाद है, इनको तुम क्यों नहीं शामिल कर रहे हो, ठीक है ना भाई, ये भी तो शामिल होने चाहिए। नेक्स्ट जो विवाद है वो ये है कि महंगाई भी इससे बढ़ रही है, महंगाई भी इससे बढ़ रही है। जब ये रेट फिक्स हो जाते हैं तो कच्चा जो माल है वो ज़्यादा उसका चला जाता है, तो इसके चक्कर में जो प्रोसेसिंग होकर के माल आता है वो महंगा आता है, ठीक है ना। इसके साथ साथ जल संकट भी है कि गेहूं जो किसान क्या करते हैं ज्यादातर MSP के लिए पाने के लिए, पंजाब और हरियाणा के हम किसानों की बात करें तो मैक्सिमम किसान क्या करते हैं भाई, वो मैक्सिमम किसान जो है वो गेहूं और चावल को करते हैं। और गेहूं और चावल को करेंगे तो आप एक चीज बताइए, इनमें सबसे ज्यादा क्या लगता है? सबसे ज्यादा पानी लगता है। और जब सबसे ज्यादा पानी लगेगा तो निश्चित रूप से भारत में क्या आएगा? जल संकट देखने को मिलेगा। और भारत में जल संकट की वजह भी क्या है कि इस तरह की फसलों को क्या करना, प्रोत्साहित करना। अगर भाई इस तरह की फसल प्रोत्साहित नहीं की जाती तो निश्चित रूप से सभी फसलें होंगी तो पानी का क्या बनेगा, बैलेंस बनेगा, ठीक है ना। तो ये भी एक समस्या है। उसके साथ साथ फसल चक्र, तो फसल चक्र होना चाहिए। अगर खेत की मजबूती बनाए रखनी है तो फसल चक्र का होना भी क्या है, बेहद जरूरी है। फसल चक्र का मतलब इस बार कोई एक फसल करी तो दूसरी बार वो चेंज करके अलग प्रकार की फसल कर दी। अभी क्या होता है MSP के चक्कर में कि पंजाब और हरियाणा या अन्य उसका किसान जो है, ज्यादातर पंजाब और हरियाणा किसान गेहूं और गेहूं और चावल तक ही सीमित रह जाता है। तो बार बार अगर उसमें ये करेगा तो पंजाब और हरियाणा में आज हम ये भी समस्या देखते हैं कि मैक्सिमम भूमि जो है वो बंजर होती चली जा रही है, ठीक है ना। एक और हम अभी बात ये आती है कि वर्तमान की जब हम बात करेंगे पंजाब हरियाणा के ही किसान क्यों आंदोलन कर रहे हैं, तो मैं पंजाब और हरियाणा के बारे में अगर आपको बताऊं तो पंजाब और हरियाणा में जितना भी राइस और वीट होता है, ठीक है ना, मान के चलो 100 किलो पंजाब में चावल हुआ तो 80 परसेंट अस्सी किलो चावल पर वो MSP MSP मिलती है। मान लो जितना भी उत्पादन होता है उसका 80 परसेंट चावल पर पंजाब के किसानों को क्या मिल जाती है, MSP मिल जाती है। वही 70 परसेंट गेहूं पर उन्हें क्या मिल जाती है। तो पंजाब में होने वाले कुल उत्पादन में 80 परसेंट उत्पादन किस पे जाता है, MSP पे जाता है चावल का। और 70 परसेंट उत्पादन किस पे जाता है, गेहूं का उत्पादन 70 परसेंट MSP के रेट पर जाता है। वहीं मैं ऑल ओवर इंडिया की बात करूं कि ऑल ओवर इंडिया में ऑल ओवर इंडिया में जो चावल है 35 परसेंट MSP पर किसका जाता है, पंजाब का जाता है। कुल इंडिया के परिप्रेक्ष्य में बता रहा हूं, जितने भी राज्य हैं उन सब राज्यों का मिलाकर के पैंसठ परसेंट होगा और पैंतीस परसेंट किसका होगा अकेले का पूरे भारत में, पंजाब और हरियाणा का होगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, और कुल अगर पंजाब हरियाणा के ही परिप्रेक्ष्य के कुल उत्पादन की बात करें तो उनका अस्सी परसेंट उत्पादन चावल का किसमें जाता है, MSP के रेट में जाता है। यही मैं गेहूं की बात करूं तो हमने ये बताई थी कि कुल राज्य में मान लो सौ किलो हो रहा है तो सत्तर किलो पे उसे निश्चित रूप से MSP मिल जाएगा। लेकिन इसी को अगर हम इंडिया परिप्रेक्ष्य में देखते हैं, सभी राज्यों में बासठ परसेंट जो गेहूं का उत्पादन है, तो बासठ परसेंट गेहूं मान लो सरकार ने सौ किलो खरीदा और या टोटल एपीएमसी वगैरह कहीं भी बेचा, उसमें बासठ परसेंट जो लाभ गेहूं को MSP का मिलता है ऑल ओवर इंडिया के परिप्रेक्ष्य में, वो पंजाब हरियाणा को मिलता है, ठीक है ना। और मोटे अनाजों में जो मोटे अनाज हैं उन मोटे अनाजों में पचास परसेंट अकेले पंजाब और हरियाणा को इसका लाभ मिलता है, ठीक है ना। वहीं अगर हम बात करें जैसे आंध्र प्रदेश है, ठीक है ना, और तमिलनाडु है, उड़ीसा है और यूपी है, इनको केवल चवालीस परसेंट राइस का क्या मिलता है, MSP मिलता है, ठीक है ना। वहीं गेहूं की बात करें तो गेहूं यूपी और एमपी, इनमें सबसे ज्यादा गेहूं होता है, लेकिन केवल इनको तेईस परसेंट ही MSP मिल पाता है। तो ये थी दोस्तों MSP को लेकर के हमारा गहन डिस्कशन, जिसमें हमने ये बताने की कोशिश की आखिरकार सरकार क्यों नहीं MSP देना चाहती, क्योंकि वो MSP स्वामीनाथन के आधार पर देगी तो सी टू आधार पर उसे क्या देना पड़ेगा, MSP देना पड़ेगा, सी टू का डेढ़ गुना। तो इसका मतलब क्या, उसमें किसान की लागत भी शामिल हो जाएगी, उसके परिवार की मजदूरी भी शामिल हो जाएगी, उसकी जमीन की लीज जो कीमत थी वो भी शामिल हो जाएगी। इसीलिए सरकार को ऐसा लगता है जिससे महंगाई और ज़्यादा चरम पर हो जाएगी, इसीलिए वो क्या नहीं देना चाहती, किसान को एम एस स्वामीनाथन के आधार पर MSP नहीं देना चाहती। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक अच्छे इशू के साथ। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।